कमजोर सरकार, तानाशाह सरकार जो है, उसे सबसे ज़्यादा डर उस आदमी से लगता है जो सवाल उठाती है। इन्होंने सांप पाल रखे हैं, जितने भी मीडिया हैं, जिनके चैनलों के मालिकों को पैसे देते हैं।
दोस्तों आदाब है, मैं अनीस अहमद खान hind voice से। मेरे साथ फिर रविंद्र कुमार जी एक बार जुड़ गए हैं, बैठे हुए हमारे बगल में ही। रविंद्र कुमार जी का अब तो परिचय की कोई ज़रूरत नहीं है। रविंद्र कुमार जी, आपका बहुत बहुत खैर मकदम है, स्वागत है, अभिनंदन है आपका हमारे hind voice में। आपकी बहुत लंबी फैन फॉलोइंग है, यहाँ तक कि अमेरिका से भी एक दो इंक्वायरी आई है, यानी यहाँ तक कि कुछ आज तक वाले भी हैं पॉडकास्ट के, जो आपको जानते होंगे, तो उन्होंने पूछा कि भाई साहब आप कहाँ से ले आए इनको, तो छुपे हुए थे। हमने छुपे हुए नहीं थे, उजागर थे, लोगों ने छुपा रखा था, वो थोड़े से अरसे से ही है। तो आप का फिर हम एक बार और स्वागत करते हैं अपने दर्शकों से कि बहुत सी चीज़ें चल रही हैं अपने देश में। यानी एक किस्म से सबसे बड़ी बात चल रही है कि ज़ुबान बंदी।
जी जी
हमारा जो मीडिया है, तो आप देखिए कि जो चैनल हैं जिनको godi media कहा जाता है, उनको तो वो तो godi media खरीद लिए गए हैं, वो तो एक तरफा ही आवाज़ देते हैं।
जी जी
वो चीन के ऊपर नहीं बोलते, पाकिस्तान के ऊपर बोलते हैं कि इमरान खान की बीवी ने आज काजल लगा लिया, इतने जो कोविड-19 के पान खा के वो निकली, वो बुर्का पहन के निकली, उस पर चलते रहते हैं वो।
जी
और हमने इतने मार के भगा दिए। चीन पे नहीं बोल रहे हैं वो, यहाँ तक कि नेपाल पे भी बहुत कम बोल रहे हैं वो। क्यों बोल रहे हैं, क्या नहीं बोल रहे हैं, वो सब लोग जानते हैं कि नेपाल ने भी आगे तक आते, चीन तो हिंदुस्तान माफ़ कीजिए भारत को छोटा कर दिया 60 किलोमीटर तो उसने।
जी जी
इसी बीच में जुबान बंदी की बात कर रहे थे। अब जो जुबान बंदी चल रही, तो हमारे जो बहुत वरिष्ठ एक पत्रकार हैं, बहुत जब से ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया शुरू हुआ तब से उनका नाम है vinod dua साहब। अब उनका परिचय का कोई मोहताज नहीं है, लीजेंडरी आदमी है। और कुछ लोग तो उन्हें भीष्म पितामह कहते हैं, मेरे तो मित्रों में से हैं, आपके भी मित्रों में से हैं वो, तो उस ज़माने से उनके ऊपर अचानक एक आफत आई। पहले इसके पहले उनके ऊपर मीटू का लगाया गया था चार्ज, जो कि पेश नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ।
जी जी
किसी लड़के ने कह दिया कि मैं कार पे बैठी थी जब सो एंड सो फोर्थ, कहना दोहराने कोई बात नहीं, वो नहीं, वो अपने डगर चलते रहे।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी
जब कुछ नहीं हुआ तो एक बहुत छोटे से स्पोक्स पर्सन से bjp के, जिसको हमारे ख्याल बहुत कमाता है वो, उसके ज़रिए एक केस कर दिया गया।
जी जी जी
वो केस सुप्रीम कोर्ट ने नज़रअंदाज किया यहाँ पे, तो वो एक दूसरी स्टेट से कर दिया गया, हिमाचल प्रदेश से कर दिया गया, अब यूपी से भी हो, कई जगह से। ये परेशान करने की, ये मेरे नज़र में ये है कि vinod dua को टारगेट बना के दूसरे लोगों को जो सोशल मीडिया है उसको खामोश करने की बात है।
जी जी
आप चूँकि इन चीज़ों को शुरू से मैं देखता हूँ कि बड़े विरोधी रहे हैं कि कम से कम आवाज़ नहीं दबनी चाहिए। दुष्यंत कुमार की जो वो है कि कम से कम आवाज़ तो उठनी ही चाहिए।
जी बिल्कुल।
तो आपकी क्या राय है, क्यों किया जा रहा है ऐसा? और भी लोग हैं ऐसे लाइन में आए हैं।
जी जी। देखिए, ऐसा है, vinod dua एक प्रतिष्ठित नाम है हिंदुस्तान की दुनिया में, और राजीव गांधी ने उनको एक बार ये कहा था जनवाणी प्रोग्राम में कि आप मंत्री को बुलाकर उसे पूछो, और उन्होंने वीपी सिंह से, जब वीपी सिंह मंत्री थे तो उनसे सवाल उनकी वीपी सिंह की पत्नी की तरफ से पूछा था, और ये बड़ी उसकी चर्चा हुई थी, और एक तरह से लगा था कि देश में एक ऐसा भी एक मौका आ सकता है कि प्रेस और उस समय का दूरदर्शन किसी केंद्रीय मंत्री की से खड़े होकर जो है जनता के सवाल पूछ सकता है।
जी
तो ऐसा होता है कि जनता के सवालों को कोई आदमी आवाज़ दे, वाणी दे, ये ज़रूरी है। जैसा कि एक शेर है मिर्ज़ा गालिब का कि देखना तकदीर की लज्जत की उसने जो कहा, मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है।
जी
कि अच्छी बात कौन सी होती है, जो अच्छा गीत होता है जो आप सुनते हैं तो लगता है कि ये लफ्ज़ मेरे नहीं है, लेकिन ये कहना तो मेरे को ही था।
जी जी
तो एक जो है पत्रकार की सफलता यह है कि वो एक तरह से प्रतिनिधि बन जाए, जनता की आवाज़ बन जाए, और यही एक मकसद है मीडिया का। क्योंकि जब से मीडिया बना है, यानी सबसे पहले मीडिया की स्थापना अगर हम कहें तो ब्रिटेन में हुई, फिर फ्रांस में हुई, फिर उससे क्रांतियाँ हुई और अमेरिका में हुई। और अमेरिका में सेकंड जो वहाँ का संविधान में जो संशोधन किया गया वो मीडिया की, प्रेस की आज़ादी के बारे में है कि प्रेस की आज़ादी को कोई भी सरकार किसी भी हालत में कुचल नहीं सकती। अब vinod dua पे जो ये आपने बताया कि इस केस हुआ, पहले दिल्ली हाई कोर्ट ने उसमें स्टे दिया जो दिल्ली का केस था, फिर उसी बहाने से एक केस जो है उन पर हिमाचल में फाइल हो गया, उसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट गए और सुप्रीम कोर्ट ने उसका संज्ञान लिया।
जी फाइलर
इतवार के दिन बैठकर 3 जजों ने, जिनमें कि यू यू ललित प्रमुख थे, उन्होंने एक डायरेक्शन दी लंबी चौड़ी, और ये डायरेक्शन देने के बाद vinod dua ने जो जो चीज़ें मांगी थी, जो जो रिलीफ मांगे थे वो मिले। लेकिन मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूँ, ये केस जो है vinod dua पे नहीं हुआ, ये केस उन लोगों पे है जो सरकार से सवाल करते हैं।
जी।
क्योंकि कमज़ोर सरकार, तानाशाह सरकार जो है, उसे सबसे ज़्यादा डर उस आदमी से लगता है जो सवाल उठाते हैं। एक मैं पुराना किस्सा याद दिलाना चाहूँगा कि आपने एक कहानी सुनी होगी कि एक राजा के पास एक आदमी गए दो, उन्होंने कहा राजा को कि हम एक दिव्य वस्त्र बना सकते हैं, और दिव्य वस्त्र कैसे है कि उसमें आपको जो है वही देख पाएगा जो अपने बाप का सगा यानी सच्चा बच्चा होगा, हरामी नहीं होगा।
जी। जी
तो राजा बड़ा खुश हुआ कि दिव्य वस्त्र जो देवता पहनते हैं मैं पहनूंगा। उसने उनको पैसे दिए। अब वो क्या हुआ कि वो दिव्य वस्त्र जब बन रहे थे तो उसके मंत्री देखने गए, तो जब मंत्री देखने लगे तो खड्डी पर कुछ बन रहा था लेकिन था नज़र नहीं आया। तो उन्होंने कहा यहाँ तो कोई नज़र नहीं आ रहा। तो बनाने वालों दोनों ने कहा कि ये दिव्य वस्त्र उन्हें ही दिखेंगे जो अपने बाप की संतान होंगे।
तो उन्होंने कहा कि अगर हम ये कहेंगे हमें नहीं दिख रहे तो ये सिद्ध हो जाएगा कि हम अपने बाप की संतान नहीं, हम सब हरामी हैं।
जी
अल्टीमेटली राजा को उन्होंने कपड़े पहना दिए और राजा ने कहा जब इतने महंगे कपड़े मैंने पहने हैं, दिव्य वस्त्र पहने हैं, देवताओं के पहने हैं, तो मैं जुलूस निकालूंगा। उसे महल से जब जुलूस शुरू किया तो सब नगरवासियों को पता था कि दिव्य वस्त्र जिसे नहीं दिखेंगे वो अपने बाप की संतान नहीं है। तो सारे लोग बोलने लगे वाह वाह राजा कितना सुंदर लग रहा है, राजा देखो देवता लग रहा है, राजा के वस्त्र कितने अच्छे हैं, कितनी अच्छी चमक है। तो एक बच्चा अपने बाप की गोदी में बैठा था, उसे ये बात नहीं समझ आ रही थी कि असली बाप और नकली बाप क्या होता है। तो उसने अपने बाप से कहा बापा राजा जो है नंगा है। और जैसे उस बच्चे ने कहा राजा नंगा है, सारी जनता बोली हाँ राजा तो नंगा है। तो प्रेस का काम है राजा को नंगा बताना, और जो राजा होता है वो डर जाता है और वो कहता है कि हम केस कर देंगे, हमारे पास पुलिस है, हमारे पास न्यायालय है, हमारे पास जो है आपके ऐसी की तैसी करने के लिए बहुत सारे चमचे हैं, और वो जो है ऐसा काम करते हैं। अब इसी में एक दूसरी बात और मैं आपको कहना चाहूँगा कि ये vinod dua पे केस नहीं हुआ।
जी जी
vinod dua से पहले 22 मई को सिगोमा डिस्ट्रिक्ट जो है कर्नाटक, उसमें सोनिया गांधी पे केस दर्ज हुआ है।
हाँ जी हाँ जी,
और सोनिया गांधी पे केस दर्ज किस बारे में हुआ कि उसने कहा पीएम केयर के फंड के बारे में कुछ 12 ट्वीट्स congress ने किए थे, सोनिया गांधी ने अपने ट्विटर अकाउंट से किए थे और उन पे केस दर्ज हो गया। कि और केस किस बात का दर्ज हुआ कि आप जनता से चंदा ले रहे हो, मेरे से चंदा ले रहे हो, मैं आपको चंदा दे रहा हूं, लेकिन आप कहते हो चंदे का हिसाब नहीं दूंगा। यानी कोई भी आदमी इस बात को मानेगा कि मैंने उसे चंदा दिया और वो कहे मुझे हिसाब नहीं दूंगा, क्योंकि हिसाब नहीं दूंगा क्योंकि मैं राजा हूं और तुम प्रजा हो, और प्रजा को सवाल पूछने का अधिकार नहीं। लेकिन सोनिया गांधी ने इस मामले में कोई हड़बड़ी नहीं दिखाई, वो किसी अदालत में नहीं गई और ना पुलिस की हिम्मत है उस पर आगे चले। लेकिन क्या हुआ, इससे एक रिकॉर्ड बन गया। यानी सोनिया गांधी अगली बार जब चुनाव लड़ेगी तो उसे बताना पड़ेगा सिगोमा में मेरे खिलाफ जो है एक केस दर्ज है, एफआईआर दर्ज है।
दर्ज है। हाँ,
और जब एफआईआर दर्ज है तो संबित पात्रा और दूसरे जो इनके प्रवक्ता हैं वो कहेंगे इनके खिलाफ ये क्रिमिनल एफआईआर दर्ज है। तो ये एक सत्ता का चरित्र है जिसे हमें समझना है और जानना है।
अब इसके पहले भी देखा कि जो हमारे प्रधान सेवक हैं गुजरात के जब चीफ मिनिस्टर थे तो वहाँ भी ऐसा ही था कि जब उनकी मर्जी से ही फोटो छपते थे, उनकी मर्जी से ही जाती थी। और जो पितृ संस्था है RSS, वो भी हरदम प्रेस से दूर ही रही है, प्रेस को उसने कभी अपने गले नहीं लगाया। हाँ, उसकी अपनी प्रेस है जो उसको महिमा मंडित करती रही है, उसके अपने अखबार है, पांच जन है, ऑर्गेनाइजर है, बहुत से ऐसे न्यूज़पेपर जो उनकी ही बात छापते हैं, वो कैसे छापते हैं क्या नहीं छापते हैं, इस तरीके से चलता है।
जी जी जी,
तो ये डिस्टेंस बनाना प्रेस से, ये तो इनका अपना पूरा है। तो ये इससे चाहते क्या, कौन सी चीज़ नाफिज करना चाहते, लागू करना चाहते हैं देश में प्रेस को कुचल के? क्या ये डिक्टेटरशिप की निशानी है, क्या फिर इमरजेंसी आने वाली बात है?
ऐसा है, प्रेस को कुचलने में उनकी इतनी रुचि नहीं है जितनी प्रेस को खरीदने में।
उन्हें पता है कि जो जिसे हम कहते हैं ना कि कुचला हुआ सांप ज़्यादा नुकसान देता है आपको, तो आप सांप पाल लो, उसे दूध पिलाओ। तो इन्होंने सांप पाल रखे हैं, जितने भी मीडिया हैं जिनके चैनलों के मालिकों को पैसे देते हैं, उनको हर तरह से करते हैं, वो हेडलाइन उसी तरह के देखेंगे। अब आप देखिए कि हिंदुस्तान जैसा इतना बड़ा अखबार है, इस अखबार में vinod dua की खबर नहीं है।
जी।
मैंने इसे सारा पढ़ा, 2 बार पढ़ा, 3 बार पढ़ा, मैंने कहा मेरी शायद आंखें खराब हो गई हैं, लेकिन उसमें खबर नहीं है।
अंग्रेजी में नहीं है,
तो खबर को छिपाना भी एक कला है। आप आदमी चाहता है मुझे खबर मिले, सुबह उठ के कहेगा अखबार लाओ, तो अखबार लाओ, तो अखबार में क्या है, जो भी खबर आप मैं परोस दूंगा वो आपको मिल जाएगी। अब असली खबर छिपाना और नकली खबर को खबर बनाना, यही प्रेस का एक काम है। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि एक पावलोव करके एक बहुत बड़े वैज्ञानिक हुए हैं, वो सोशल साइंटिस्ट थे पहले और रूस के थे। तो उन्होंने एक प्रयोग किया। उन्होंने प्रयोग ये किया कि वो एक कुत्ते को उसके आगे जब खाना रखते थे तो खाना रखते ही एक घंटी बजा देते थे। थोड़े दिन बाद क्या हुआ कि घंटी, कुत्ता और खाना तीनों का एक संबंध बन गया। और जैसे ही वो खाना आता था कुत्ते के मुंह में लार आती थी, और लार आती थी तो लार टपकने लगती थी, तो कुत्ता एक तरह से उसकी भूख जागृत हो जाती थी। तो ऐसी हालत में क्या होता था कि धीरे धीरे कुत्ते की और उसकी ट्यूनिंग ऐसी बन गई कि उन्होंने खाना देना बंद कर दिया, और जैसे ही घंटी बजती थी उनके मुंह में लार आ जाती थी, कुत्ते के मुंह में। तो ये प्रयोग जो है सरकारें लोगों के साथ करती हैं। वो एक फोटो को आप दिखाते रहेंगे बार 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 बार, और वो समझते हैं कि देखते ही उसका और आपका एक संबंध बन जाएगा। लेकिन उन्हें इसमें एक बात नहीं पता कि आदमी दिमाग रखता है, कुत्ता नहीं है। आदमी सोच सकता है, कुत्ता नहीं सोच सकता। तो ये आदमी को कुत्ते के दर्जे पे समझते हैं, और हम समझते हैं कि कुत्ते भी जो है आदमी बन जाएंगे अगर उनको समझ आ जाए कि इस आदमी ने मेरे साथ क्या किया। तो जानवर भी जानता है मेरा अहित और हित किसने किया, लेकिन सरकार नहीं जानती।
लेकिन ये कर तो उसी तरीके से रहे हैं। देखिए पिछले 5 साल का रिकॉर्ड देख लीजिए, कुछ नील है, नील बटे सन्नाटा है। एक साल शुरू हो गए जिसका ये अब इलेक्शन मोड में आ गए हैं, रैलियां करने लगे हैं, कोरोना वायरस को छोड़ के रैलियां कर रहे हैं। और कोरोना वायरस में भी जैसा आपने पिछली बार कहा था कि सरकार कहाँ है, अचानक सरकार के दो कारिंदे आ गए हैं, वो आपको ऐसे ठीक करना है, आपको हम इतनी ट्रेन के डब्बे दे रहे हैं जिसमें आप अस्पताल बनाइए, नए अस्पताल क्रिएट नहीं कर रहे, ट्रेन के डब्बों में अस्पताल बना रहे हैं, इसे समझ में आने वाली बात नहीं है। तो ये एकदम से फिर शुरू कर दिया इन्होंने, तो पब्लिक को कहाँ तक नचाएंगे ये?
ऐसा है, सरकार जो है ना वो पहले आंकड़े देती है, फिर उसकी तैयारी करती है। modi जी ने, अगर आपको याद हो तो आखिरी संबोधन में कहा था, हमने 20,000 ट्रेन के डिब्बों को आइसोलेशन वार्ड में कन्वर्ट कर दिया है।
हाँ,
रेलवे ने उस दिन कहा कि हमने 50 करोड़ रुपए इस बात में खर्च कर दिए हैं। और अब खबर क्या आ रही है कि अभी डिब्बे हैं 5283 को।
हम
इसका मतलब कि उस समय 5283 की संख्या जो है वो गलत थी या इस समय की गलत, लेकिन सरकार जो है ये बताएगी नहीं आपको। क्यों? क्योंकि पूछेगा कोई नहीं, और जो पूछेगा उसको कहेंगे तेरे खिलाफ FIR कर देंगे। अब हर आदमी की इतनी हैसियत तो है नहीं वो सुप्रीम कोर्ट जाए। तो आज के दिन सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी है कि वो एक पूरी गाइडलाइन बनाए कि सरकार से नागरिकों को सवाल पूछना चाहिए या नहीं पूछना चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट कह दे कि हाँ जी आप सवाल नहीं पूछ सकते, तो इसका मतलब है देश में जो है ना लोकतंत्र है, ना प्रजातंत्र है, ना संविधान है, ना हमारे मौलिक अधिकार है।
नहीं, अब आप एक चीज़ देखिए कि जो आपका है कि 1 करोड़ कोरोना वायरस के पेशेंट इन्होंने ठीक किए थे, जो कि पूरी दुनिया में अभी तक 1 करोड़ नहीं है। टिल टुडे हम आपसे बात कर रहे हैं तो 1 करोड़ नहीं हुए। इनका झूठ भी उजागर हो रहा है। ठीक है, अखबार नहीं दे रहे हैं, godi media नहीं दे रहे, लेकिन सोशल मीडिया में तो ये सब चीज़ें आ रही है, बार बार आ रही है, Facebook पे भी आ रही है। Facebook का लोग उन्होंने ऐतराज़ भी कर दिए कि यहाँ पे जो दंगे हुए, जो उसका मालिक है जग, उसने ऐतराज़ भी कर दिया सर। तो उसको कहाँ तक ये बिल्कुल इनका ऐसा हो रहा है कि जैसे कि कबूतर आंखें बंद कर लेता कि बाज आता, तो क्या ऐसा हो रहा है हिसाब किताब?
नहीं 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 नहीं, ऐसी बात नहीं है। एक मैं किताब पढ़ रहा था, तो साइकोलॉजी की किताब थी ह्यूमन बिहेवियर पे, तो उसमें 1891 में एक बहुत बड़े जर्मनी के मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने खोज की कि कई बार आदमी कंपल्सिव लायर हो जाता है, झूठ बोलता है।
अच्छा,
और कंपल्सिव लायर क्या होता है कि वो अदबद के झूठ बोलेगा। और उसके उन्होंने लक्षण बताए कि 3 लक्षण होते हैं। एक तो वो किसी भी बात में बताएगा कि या तो मैं उसमें हीरो था या उसमें मैं विक्टिम था। तो जैसे modi जी कहते हैं कि मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, लेकिन कभी बताएंगे मेरी माँ जो है दूसरों के घर में बर्तन मांजती थी, कभी बताएंगे कि 35 साल तक मैंने भीख मांग के खाया, कभी बताएंगे रोने लगेंगे, और कभी बताएंगे कि मैंने कहा सेना प्रमुख को कि बादल हैं तो जो है हम इसका फ़ायदा लेकर अपने जहाज ले आकर पाकिस्तान पे सर्जिकल स्ट्राइक कर सकते हैं।
रोने भी लगेंगे
तो ये कंपल्सिव लायर की एक लक्षण है जो उसे बताया। अब इसी तरह क्या हुआ कि हर आदमी अपने नेता को फॉलो करता है। कहते हैं कि imitation is best praise of a leader, कि मैं आपकी अगर चमचागिरी करना चाहता हूं तो आपके जैसे चश्मा पहन लूंगा, आपके जैसे कपड़े पहन लूंगा। जैसे राजीव गांधी का आपने देखा, उन्होंने शॉल का स्टाइल आया तो सारे congress ने उसी तरह शॉल पहन लिया।
सारे congress.
बीपी सिंह आए तो सब वैसे हो गए।
हाँ
अब modi जी आ गए तो लोग कलरफुल जैकेट पहनने लगे।
हाँ जी हाँ,
तो लीडर जो है उसको फॉलो करते हैं उसके फॉलोअर, तभी वो फॉलोअर कहलाते हैं। अब वो फॉलोअर क्या करते हैं कि जब कहते हैं हमारे नेताजी झूठ बोलते हैं तो हम भी झूठ बोलेंगे। तो पूरी पार्टी का ढांचा जो है झूठ बोलने का हो गया। पार्टी का जो एक गृह मंत्री कह देता है जी हमने 61 करोड़ लोगों को जनधन खाते खुलवाए।
पार्टी का जो अध्यक्ष है वो भी कोई झूठ बोल देता है कि modi जी ने पूरे देश को एक कड़ी में परो दिया, जैसे हिंदुस्तान पहले जो है बिखरा हुआ था। ये बात आप नेहरू के बारे में कह सकते हैं, ये बात आप पटेल के बारे में कह सकते हैं कि उन्होंने सारी रियासतों को एक करके हिंदुस्तान को एक माला में पिरो दिया।
हाँ, उन्होंने एक माला में परो दिया।
अब modi जी ने कौन सा पिरो दिया ये नहीं समझ आता। लेकिन क्या होता है कि अधकचरा ज्ञान जो है बड़ा दुख देता है। अधकचरा ज्ञान होता है कि उपमा करनी है, ये नहीं पता चलता कि वो आप क्या कह रहे हो। तो एक ने अपनी प्रेयसी को एक कहा कि भाई तू सूखे गुलाब की तरह है, तो वो नाराज हो गई कि तू मुझे गुलाब कह रहा है, उसमें तो कांटे होते हैं। तो देखने वाले का तरीका है। तो ये लोग जो है कंपल्सिव लायर हो गए हैं और कंपल्सिव लायर होके पूरे देश में झूठ परोसते हैं। और झूठ परोसने का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि अब आप देखेंगे कि अटॉर्नी जनरल भी जो है, सॉलिसिटर जनरल भी सुप्रीम कोर्ट में झूठ बोल रहा है।
जी जी जी, वो बोल रहे हैं
वो कह देता है सुप्रीम कोर्ट को बड़े आराम से एफिडेविट देके कि देश की सड़क पर एक भी मजदूर पैदल नहीं चल रहा है, और सुप्रीम कोर्ट मान लेती है। तो कंपल्सिव लायर ने पूरे देश को झूठ मानने का एक बहुत बड़ा आडंबर खड़ा करके पूरे देश को झूठिस्तान बना दिया है। और उसकी वजह से क्या है कि जब हम आंकड़े ढूंढते हैं तो हमें आंकड़े नहीं मिलते हैं। पता चला NSSO जिसका काम है कि आंकड़े बनाना, वो कहते हैं जी मैं तो परमिशन नहीं है, मैं 5 साल से आंकड़े बनाने बंद कर दिया।
परमिशन नहीं है, आंकड़े नहीं बनाए। ठीक है,
तो अब जब आंकड़े नहीं हैं तो ऐसी हालत में आप देखेंगे कि आप जब आपको कोई किसी चीज़ की सूचना ही नहीं है, मान लो मैं आपको प्लॉट का नक्शा ना दिखाऊं तो आप उसमें मकान का स्ट्रक्चर कैसे बना दें?
नेशनल क्राइम ब्यूरो ने पिछले 5 साल से कोई आंकड़ा नहीं दिया, सबको मना किया।
सबको मना किया हुआ है, क्योंकि हमें दिखानी है सच्चाई नहीं दिखानी, हमें बड़ी ऐसी तस्वीर दिखानी है बड़ी खूबसूरत हो।
हाँ हाँ, लेकिन जब ये झूठ खुलेगा तो बहुत बड़ा डिसास्टर भी तो होने की उम्मीद है।
वो मैं कहूँगा आपको फिर एक कहानी बताऊंगा कि 1962 की लड़ाई में यही हुआ।
जी,
यह हुआ कि बहुत सारे नक्शे बना दिए गए कि हमारी जो भारत तिब्बत की सीमा है वहाँ पर जो है ऐसे ऐसे सड़कें बनी हुई हैं। जब हमारी फ़ौज वहाँ पहुँची तो सड़कें थी नहीं, जब सड़कें नहीं थी तो फौज वहाँ खड़ी हो गई। इतने में चीनियों ने हमला किया, हमारी सारी फौज मारी गई। तो आप जो है झूठ बोलते हैं तो हमेशा कहा जाता है, कहावत है कि हर झूठ उस झूठ बोलने वाले को खा जाता है। जो देश जितना झूठ बोलेगा वो झूठ उसको खा जाएगा और अल्टीमेटली आपको पता लगेगा उस देश का पतन हो जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो सोशल मीडिया की बात कही, vinod dua की बात कही, उसके सहारे पूरी की पूरी राजनीति जो अब चल रही है उसके ऊपर एक बड़ी अच्छी समीक्षा की। दोस्तों, रविंद्र कुमार जी फिर आएंगे हमारे बीच में इसी तरीके से एक्सपोजर करते हुए। आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने व्यस्त समय में अपना टाइम दिया। क्लाइंट आपका वेट कर रहे हैं तब भी आपने टाइम दिया।
कोई बात।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।